हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। आज के अपने इस वीडियो में दो महत्वपूर्ण जानकारियां आप सभी के साथ शेयर करने वाला हूं। SPARSH पर अक्टूबर की पेंशन स्लिप अपलोड हो चुकी है, आप भी अपनी पेंशन स्लिप चेक कर सकते हैं। OROP 3 पुरानी या नई रेट से किस रेट से आपको पेंशन मिली है उसके बारे में जानकारी दी जाएगी और इन पेंशनर्स की पेंशन बढ़ेगी। जी हाँ, अगर आप भी इस कैटेगरी में आते हैं तो इस सर्कुलर का आपको भी लाभ उठाना चाहिए और आपको भी अपनी पेंशन के लिए अप्लाई करना चाहिए ताकि आपको बढ़े हुए रेट से पेंशन मिल सके। क्योंकि आपके पास हो सकता है कि पहले मैसेज आया होगा कि आपका जो एग्जिस्टिंग पेंशन है वो ज़्यादा है और वो आपका अनचेंज रहेगा। शुरुआत करते हैं अपने आज के वीडियो की। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। सबसे पहले देखिए, कल से ही आपको मैसेज मिलने शुरू हो गए थे कि SPARSH पर आपकी पेंशन स्लिप 30 तारीख को आपके खाते में अपडेट हो जाएगी, यानी आपके खाते में पैसा 30 तारीख को आ जाएगा दिवाली से पहले, क्योंकि 31 की दिवाली है और वो क्लोज हॉलीडे है। दूसरी बड़ी बात यह थी कि जो आपका डी ए डी आर था वो 50% के रेट से मिलेगा, वो भी यहाँ पर बताया गया था। और अभी तक 53% का कह सकते हैं कि जो पेंशन मंत्रालय है, पेंशन विभाग है, उनकी तरफ से आदेश नहीं आया। जैसे ही आदेश आएगा उसके बाद में आपको वो एरियर मिलेगा 4 महीने का। अब देखिए, SPARSH पर जिस चीज़ को मैसेज मिला था उनमें काफ़ी लोगों ने बताया कि उनकी पेंशन स्लिप अपलोड हो चुकी है और वही सेम 50% के हिसाब से। यहाँ पर देखिए, आपका आइडेंटिफिकेशन डेट जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपने अपडेट कर दिया है तो 2025 दिखाना चाहिए, अगर आपने अपडेट नहीं किया है 30 नवंबर 24 या जो भी है तो आप अलर्ट रहिए, उसके हिसाब से आपको अपनी पेंशन स्लिप भी देखनी है ताकि आपको पता चल सके कि आपका जो जीवन प्रमाण है, लाइफ सर्टिफिकेट है, वो कब तक सबमिट करना है और आप जो आपकी ड्यू डेट है उससे पहले उसको सबमिट कर दीजिए। कोशिश कीजिए कि देखिए नवंबर लिखा है तो नवंबर के पहले दूसरे सप्ताह में कभी भी कर दीजिए, आपका 30 नवंबर ही डेट रहेगा। आपने अक्टूबर में किया है तो अक्टूबर 2025 हो जाएगा। आगे चलते हैं। देखिए, मैंने कल एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने आपको बताया था इकतालीस पाँच सौ बत्तीस से पेंशन बढ़कर छियालीस तीन सौ। एक छोटा सा काम कीजिए और 10 दिन में पेंशन बढ़ गई। उसके पीछे की वजह क्या थी, क्या सर्कुलर था? तो एक मैसेज आता है, sir my father retired 1993 as M W O H F O in Indian Air Force, he is getting इकतालीस पाँच सौ बत्तीस and have receive the same S M S कि भैया आपकी पेंशन जो है ज़्यादा रेट से मिल रही है, आपको बढ़ी हुई पेंशन नहीं मिलेगी, आपको जो मिल रही है वही मिलती है। क्या हम भी ग्रीवेंस डालें, हमारी भी छियालीस तीन सौ हो जाएगी? फिर मैंने सवाल पूछा भाई आपकी सर्विस कितनी है, तो उन्होंने 36 साल। तो देखिए मैंने उनको जवाब दिया है यस अप्लाई करें, बिल्कुल मिलेगी। तो किस सर्कुलर के आधार पर मैंने उनको कहा है, सर्कुलर नंबर 625, जिसमें साफ साफ बताया गया था कि देखिए जो एच एफ ओ हैं उनकी जो टोटल टर्म ऑफ एंगेजमेंट है वो अब 33 साल है। अगर 33 साल टर्म ऑफ एंगेजमेंट है, इसका मतलब उनको पूरी पेंशन मिलेगी, यानी छियालीस तीन सौ। तो उनको मैंने बोला कि आप देखिए अप्लाई करें। देखिए मैंने पेंशनर का देखिए यहाँ पर ग्रीवेंस डलवाया और इकतालीस पाँच सौ बत्तीस से बढ़कर 10 दिन के अंदर छियालीस तीन सौ उनका पेंशन जो है पीपीओ भी जनरेट हो चुका है और अब उनको बहुत ही जल्द एरियर भी मिल जाएगा। जैसे भी लेटेस्ट अपडेट होगी वो भी आपके साथ शेयर जरूर की जाएगी। तो देखिए जो भी इंडियन एयरफोर्स के एचएफओ से रिटायर हुए हैं और उनकी सर्विस जो है 33 साल या उससे ज़्यादा है, तो उन सभी को सर्कुलर 625 के हिसाब से ग्रीवेंस डालना है कि देखिए हमारा अगर छियालीस तीन सौ उनको नहीं मिल रहा है, उससे कम मिल रहा है, तो उनका छियालीस तीन सौ में अपडेट हो जाएगा। तो ये थी आज की बड़ी जानकारी। फिर मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत।